दोस्तो अभी तद आप में केवल मनुष्ची के प्रेम कहानी सुनी होगी परन तो आज हम आप एक नागिन के ऐसी प्रेम कहानी दिखाएंगे जिसे देख आप हैरान रह जाएंगे एक इच्छा धरी नागिन की सच्ची प्रेम कहानी वो भी एक सधार्ण मनुष्य से आपने साइट पहले ही कभी देखा हो पर ये एक सच्ची घड़ना पर अधारित है दोस्तो जारखंड के गाउं के युवक से इच्छा धरी नागिन ने साधी कर ली वो भी पूरे गाउं के सामने दोस्तो जारखंड के गाउं में एक सोनु नाम का लड़का था उसके परिवार में उसके माबाप और एक छोटा भाई था सोनु के माबाप मजदूरी करके घर का खर्चा चला पाते थे वो अपने बच्चों को एक अच्छी जिन्दगी देना चाहते थे तथा पड़ा लिखा कर एक अच्छा इंसान मनाना चाहते थे और इसी वज़र से वो अपने बच्चे के लिए किसी भी चीज़ की कमी नहीं होने देते थे लेकिन समय के साथ सोनू अब बड़ा हो चला था उसे अपने पिता का सारे दिन बगेर थके काम करना अच्छा नहीं लगता था और इसी वज़ों से सोनू ने गाउं में ही रहकर कुछ काम करने की सूची एक सुन्दर इच्छाधारी नागिन रहा करती थी एक दिन सोनू जब जंगल में लकड़ी काट रहा था तो उसे थोड़ी दूर पर एक आवाज सुनाई देती है उसने देखाए कि भेडिये ने हिरन के छोटे बच्चे को घायल कर दिया सोनू दोड़ के उस हिरन के बच्चे के पास गया और उस भेडिये को अपने कुलहाडी से ढरा के भगा दिया हिरन का वह बच्चा भी होस पड़ा था सोनू को जंगल की जड़ी बूटियों का थोड़ा फ़द ग्यान था उसने जड़ी बोटियों के सारे उस हिरण के बच्चे का इलाज किया वहीं पेड़ के पीछे से यह सब एक इच्छाधारी नागिन देख रही थी एक इच्छाधारी नागिन ने सोनू को उस हिरण को जान बचाते हुए देख लिया था सोनू की साथ गिया और उसके अच्छे आचरण को देख वो इच्छाधारी नागिन सोनू को पहली नजर में ही अपना दिल दे बैठी और उसे ही उससे प्यार हो गया वहीं इन सबसे अंजान सोनू रोज उस हिरन के बच्छे का ख्याल रखने के लिए जंगल के उस तरफ जहां वो इच्छाधारी नागिन रहती थी रोज जाने लगा और इच्छाधारी नागिन रोज सोनू को उस पेड़ के पीछे छुप देखती रहती एक दिन सोनू जब जंगल में गया तो उसकी नजर उस इच्छाधारी नागिन पर पड़ गई वह नागिन उसे पेड़ के पीछे चुप देख रही थी और मुस्करा रही थी सोनू उसकी तरफ आगे बढ़ा परन्तु जब उसने देखा कि उस इच्छाधारी नागिन के नीचे का हिस्ता सरब के समान है तो वह डर गया और वापस भागने लगा परन्तु इच्छाधारी नागिन ने उसे रोक लिया और बताया कि वह सोनू से प्यार करती है पहले तो सोनू पड़ा घबराया परन्तु इच्छाधारी नागिन की संदरता पर सोनू भी मंत्र मु दोड रही थी परन्तु वो कहीं दिख नहीं रही थी अब सोनु को चिंता सताने लगी कि कहीं कुछ इच्छाधारी नागिन को कुछ हो तो नहीं गया कि तभी उसमें देखा एक पत्थर के नीचे वह इच्छाधारी नागिन भी होस पड़ी है उसे देखकर लग रहा था कि कई दिनों से बिमार है सोनु ने तुरन जंगल से जड़ी भूटी घटी कर उस नागिन का इलाज किया जैब नागिन को होस आया तो उसमें दीखा कि सोनु उसके पास ही बैटा है जो उसके लिए बहुत चिंतित था नागिन के होस में आते ही सोनु ने उसे अपने गले से लगाया और अपने प्यार का इजहार किया जैसे सोन नागिन बहुत खुष हुई अब वे दोनों एक साथ अक्सर जंगल मेश समय भिधाया करते और कभी कभी सोनु नागिन को अपने साथ अपने गाउं दिखाने भी लाया करता उस समय नागिन इनसानी रूप में हुआ कर परन्तो कुछ गावालों को ये बात जब पता लगी कि सोनू एक नागिन से प्यार करता है और उन्होंने इस बात को सोनू के माँबाप तक पहुचा दि जैसे ही सोनू के माता पिता ने ये सुना कि उनका लड़का एक नागिन से प्यार करता है तो उन्हें पने बेटे की चिद्दा सताने लगी और उन्हें तुरंथ पास के ही एक गाउं के लड़की से सोनू के साधी करानी की फैसला कर लिया इस फैसले से सोनु और इच्चा धनी नागिन बहुत प्रिशान होने लगे क्योंकि वे दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे दिन भी थे और वह दिन आया जिस दिन सोनु की साधी थी सोनु बहुत दुखी था परंतु वह अपने माबाप की आदेश को ठुकरा नहीं सकता था उसकी दुलहन गुंगट ओडे मंड़क से पहले ही वहां मौझूद थी पंडित ने पूरी रिती रिवाद से सोनु की साधी उस लड़की से करवा दी परंतु जैसे ही साधी पूरी हुई अचानक से तेज हवा चलने लगी और उस हवा से दुलहन का गुंगट हट गया और दुलहन कोई और नहीं बलकि वही चलहरी नागिन थी सोनु बहुत खुश हुआ और अब तो साधी हो चुकी थी इसने समाज के सान सोनु के माबाप ने भी साधी को मंजूरी दे दी